हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल दी EXAM HELPER में। तो दोस्तों, आपके काफ़ी सारे डाउट निकल कर आ रहे हैं। एक ही डाउट आ रहा है कि एनबीएस का पेपर कब तक होगा, कब तक होगा, कब होगा, होगा नहीं होगा। ढेर सारे, मतलब मैं जो भी वीडियो बना रहा हूँ एक ही आपका सवाल आ रहा है कि यही सवाल, यही सवाल आपका आते आ रहा है। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, अभी मैंने जितने भी वीडियो डाले उसमें आपका ये सारे ढेर सारे जो कमेंट्स हैं वो आपको देखने को मिलते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं आप, भाई एग्जाम कब होगी, ठीक है, एनवीएस ये पंद्रह सौ रुपये गए, ठीक है। इसके बाद देखिए कि भैया एग्जाम कब तक हो सकता है, इस, इस बार एग्जाम होगा या नहीं होगा। इसके बाद देखिए और, और देखिए आप, भैया एग्जाम होने की पॉसिबिलिटी कब तक है, सर एनवीएस का पेपर जैसे कब तक हो सकता है, ठीक है। इसके बाद देखिए, हाँ इसके बाद नीचे देखिए, ये देखिए सर प्लीज़ रिप्लाई, एग्जाम होगा या नहीं होगा, बहुत कंफ्यूजन है ढेर सारे। ये तो मैंने कुछ ही कमेंट दिखाया, अगर मैं कमेंट दिखाने पे आ गया तो कम से कम आपको जो कमेंट देखने को मिलेंगे 200 से 500 के बीच कमेंट देखने को मिलेंगे, केवल यही हर एक वीडियो मेरे यही कमेंट भरा हुआ है, ठीक है। तो अब कल मैंने एक वीडियो बनाया था आपको, जो कि ये वाला था कि एनवीएस में घोटाला हुआ है, भर्ती हुआ है, भर्ती घोटाला हुआ है, और इसको लेकर यहाँ पर एक पिटीशन जारी की गई थी पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट के अंदर, और पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट ने केंद्र सरकार को नोटिस भेजा है कि इसके बारे में जानकारी दी है। कल एक मामला ये आगे निकल के कि NVS EXAM डेट हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि एनटीए जो है वो काम कर रही है और बहुत जल्द हमें एनवीएस के एग्जाम डेट देखने को मिली, बट कल ही ये हमें चीज़ देखने को मिली। इसके बाद से छात्रों में और ज़्यादा डाउट बढ़ गया कि अब क्या करें, अब कैसे हम खुद को कंट्रोल करें कि क्या चीज़ चल रही है एनवीएस में, कुछ समझ नहीं आ रहा है। तो पूरा कुछ आपको इसी वीडियो में पूरा मैं लगभग जो भी आपके जितने भी डाउट हैं एक फाइनल वीडियो बना के बता देता हूँ कि क्या कुछ सिनेरियो हो रहा है। इसके बाद प्लीज़ मत भूलिएगा एनवीएस का पेपर कब तक होगा, पहले तो ये डाउट आ रहा है। तो देखिए ये अभी किसी को नहीं मालूम कि पेपर कब तक होगा, बट कुछ चीज़ें हैं जो आपको वीडियो में बताऊंगा तो पूरा सुन लेना, जिससे हम आप, आपको को आप खुद ही पता कर सकेंगे, ठीक है, कि एनवीएस का एग्जाम कब तक होगा। ओके चलिए, तो ये डाउट है सबसे बड़ा। ओके अब देखिए सबसे पहला तो ये आता है कि एनवीएस कोर्ट केस, एक तो ये सबसे बड़ा मैटर फंस गया। तो क्या कोर्ट केस का हमारे एग्जाम पर इफेक्ट पड़ेगा, एग्जाम डेट क्या इसकी वजह से डिले होगी? तो जी हाँ, बिल्कुल डिले हो सकती है, क्योंकि हाई कोर्ट में मामला गया है और उसने केंद्र को नोटिस भेजा है, और जब तक वो भर्ती, और उसमें साफ साफ मैंने जब कल आपको हेडिंग पढ़ाई थी उसमें लिखा था कि इसके कारण 2024 की भर्ती प्रक्रिया पर जो है खतरा मंडरा रहा है, यानी कि वो और ज़्यादा टल सकती है अगर इस पर केस हो गया तो, क्योंकि इसको क्लियर करने के चक्कर में वो उसको टाल देंगे। या फिर इसमें दूसरा सिनेरियो ये होगा कि वो इस ये केस चलता रहे, क्योंकि केस बहुत संगीन है, ठीक है, उसमें केस में ऐसा है कि छह बच्चे ऐसे सेलेक्ट किए गए जो कि ना तो सेलेक्टेड लिस्ट में थे ना ही वेटिंग लिस्ट में नंबर था, उनको सेलेक्ट कर लिया, तो मामला काफी गंभीर हो चुका है। तो हो सकता है कोर्ट, कोर्ट केस की वजह से जो हाईकोर्ट है वो स्टे लगा दे 2024 की भर्ती पर। अभी तक ऐसा नहीं हुआ है। अगर ये एग्जाम करा भी लेते हैं, मान के चलिए कोर्ट ने कुछ ऐसा आदेश नहीं दिया और एनटीए और एनवीएस ने मिलकर अगर इसका एग्जाम करा भी लिया किसी भी तरीके से, अगर इसका वो एग्जाम करा लेते हैं और बाद में एग्जाम होने के बाद अगर वो ये कोर्ट ने बोल दिया कि ये भर्ती कैंसिल, तो ये कैंसिल भी हो सकती है। तो ये एक बहुत बड़ा डाउट है, ठीक है। तो मैं तो आपसे ही कहूँगा, देखिए कोर्ट केस चलता रहेगा, ठीक है, एग्जाम डेट आएगी और एग्जाम भी हो जाएगा और सारी चीज़ सही रही तो आपका पूरी सिनेरियो सही हो जाएगा। तो आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, अपनी जो तैयारी है उसको करते रहिए, ठीक है। बाद में जो होगा देखा जाएगा, आप केवल अपनी तैयारी कीजिए। इसके बाद नेक्स्ट है, नेक्स्ट डाउट आ रहा था क्या हमारे पैसे बर्बाद गए। तो देखिए अब तो इन्वेस्ट तो हम कर चुके हैं, हमने हमने कहीं से भी चीज़ें की हों, ठीक है। तो अरे भाई एक सेकंड रुकिए दोस्तों, नेट बंद कर देता हूँ।
ठीक है, तो क्या हमारे पैसे बर्बाद गए? ये बहुत सारे कैंडिडेट लिख रहे हैं हमारे तीन हज़ार रुपये चले गए, हमारे पंद्रह सौ चले गए, हमारे दो हज़ार चले गए, इतने सारे डाउट आ रहे हैं। तो दोस्तों पैसे बर्बाद नहीं गए, ठीक है, पैसे आपके कोई बर्बाद नहीं गए। आपको पैसे देखिए अगर एग्जाम नहीं होता है तो ये शायद रिफंड का भी प्रोसेस कुछ करेंगे, ओके। और पैसे कोई बर्बाद नहीं गए, एग्जाम आपका होगा। हो सकता है कि डिले हो जाए एग्जाम में, जो चीज़ें वो सही होने के बाद एग्जाम हो, काफ़ी लंबा समय भी लग सकता है, बट एग्जाम आपका होगा, डेफिनेटली होगा, ठीक है। तो पैसे बर्बाद वाली कोई टेंशन नहीं है। हालांकि आप लोगों ने भरे थे कहीं से जुगाड़ करके तो लगता है थोड़ा, बट पैसे बर्बाद नहीं जाएंगे, आपका एग्जाम होगा। और नहीं होगा तो जहाँ तक है एनवीएस को इसे वापस करना पड़ेगा कैंडिडेट्स को, ठीक है। चलिए इसके बाद डाउट आ रहा था पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, इस एग्जाम को छोड़कर दूसरे एग्जाम पर फोकस करें या नहीं करें। अब देखिए ये बहुत बड़ा है कि पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, बस यही डाउट है कि होगा या नहीं होगा, कोर्ट केस हो गया, ये चीज़ हो गई, वो चीज़ हो गई, तो क्या करना है, इस एग्जाम को छोड़ें। काफ़ी सारे डाउट आ रहे हैं कि इस एग्जाम छोड़ देते हैं, पैसे गए तो गए, अब क्या करें, दूसरे एग्जाम पर फोकस करते हैं। तो जी हाँ, आप बिल्कुल दूसरे एग्जाम, जो भी आपका नियर बाय एग्जाम है, अगर केवल यही एग्जाम है तो इस पर फोकस करिए। अगर नियर बाय और कोई दूसरा एग्जाम है, जैसे S S C M T S, S S C C G L है, अभी सी एच एस एल होकर गया था, और भी डी ट्रिपल एस बी के एग्जाम है, अगर आपने उनका फॉर्म रखा है तो आप निरंतर तैयारी करते रहिए। इसके जो, जो छः टॉपिक्स हैं वो अगर आप एस एस सी को उठाएंगे तो पांच टॉपिक आपको उसमें मिल जाएंगे, ठीक है। अगर डी ट्रिपल एस बी उठाएंगे तो छः की छः टॉपिक उसमें मिल जाएंगे आपको। तो आप अगर इसकी तैयारी करते हैं या अदर एग्जाम की तैयारी करते हैं तो, तो दोनों एक दूसरे पर डिपेंडेंट है। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करें, आप मैं कहूँगा कि आप एग्जाम की तैयारी ना करें, सिलेबस की तैयारी करें, फिर उसके बाद कोई सा भी एग्जाम होगा आप उसे क्लियर कर पाएंगे। तो पढ़ाई में मन नहीं लग रहा, मैं यही कहूँगा ये केवल आपका जो एग्जाम है आप उसकी तैयारी कीजिए, और मैं कहूँगा सिलेबस वाइज जो सिलेबस है, जो टॉपिक दिए गए हैं उसके वाइज अपनी तैयारी कीजिए, जिससे अगर कोई भी एग्जाम होता है या एनवीएस का होता है या अदर एग्जाम होता है तो आप उसको क्लियर कर पाएँ। एग्जाम ओरिएंटेड पढ़ाई मत कीजिए, सिलेबस ओरिएंटेड पढ़ाई कीजिए। ये इसका सोल्यूशन है कि पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है तो क्या करें, ओके। अगर केवल यही एग्जाम है तो इसी सिलेबस को कंप्लीट, आप केवल सिलेबस कंप्लीट करके रख लो, एग्जाम जब होगा तब होगा, पर एग्जाम 99.99% गारंटी है, मतलब चांस है कि एग्जाम आपका होगा, भले ही कोर्ट केस हो गया वो सारा मामला सॉर्ट आउट हो जाएगा, एग्जाम आपका होने वाला है। चलिए Final Conclusion ये है, क्या पेपर होगा या भर्ती कैंसिल होगी, ये बहुत बड़ा मिथ है। तो ये Final Conclusion है। तो इसके रिगार्डिंग मैं बोलना चाहूँगा, देखिए पेपर होगा, डेफिनेटली होगा, डिले हो सकता है बट होगा, ये ध्यान रखना। कई सारे ऐसे केस निकल कर आते हैं कि जहां पर एग्जाम से पहले घोटाले की चीज़ें सामने आती हैं, या जो एग्जाम हो गया उसका पेपर भी होगा उसके बाद घोटाले की चीज़ें सामने आती हैं, पेपर लीक हो गया, बट फिर भी आप कोई सा भी एग्जाम उठा लें, एम पी पी एस सी उठा लें, यूपी पुलिस उठा लें, इसके अलावा बहुत सारे एग्जाम आप जितने भी नीट का एग्जाम उठा लें, जो कैंडिडेट ने फीस भरी एग्जाम उनके लीक हुए, फिर क्या हुआ, फिर बाद में उनके एग्जाम पहले ऑफलाइन किए गए फिर ऑनलाइन किए गए, तो सारी चीज़ें जो जैसे यूपी पुलिस का कैंसिल हुआ पर फिर उसकी दूसरी डेट डाली गई, तो थोड़ी चीज़ें डिले हो सकती है बट पेपर आपका डेफिनेटली होगा। भर्ती कैंसिल नहीं होगी पूरी तरीके से, एग्जाम कैंसिल हो सकता है, एग्जाम की डेट कैंसिल हो सकती है कि अभी नहीं करा रहे हैं, छः महीने बाद कराएंगे, दो महीने बाद कराएंगे, बट पेपर आपका डेफिनेटली होगा, हंड्रेड परसेंट होगा, आपके पैसे बर्बाद नहीं जाएंगे, ठीक है। आप कितनी भी जो प्रीवियस ईयर की जो ऐसी घटनाएं हुई हैं आप उनको उठा के इस, इस चीज़ को देख सकते हैं। तो Final Conclusion ये है कि पेपर होगा, भर्ती कैंसिल नहीं होगी। पेपर कैंसिल हो सकता है कि पेपर अभी नहीं ले रहे हैं, पेपर हो गया, लीक हो गया, कुछ हो गया, हाई पेपर होने के बाद कोर्ट ने जो हाई कोर्ट है उसने बोल दिया कि नहीं इसको मतलब इस पेपर को कैंसिल किया जाए और चीज़ें सही होने के बाद पेपर को लिया जाए, पेपर डेफिनेटली होगा हंड्रेड परसेंट, ठीक है, इस चीज़ को ध्यान रखना। चलिए एनटीए की और एनवीएस की क्या भूमिका है इस एग्जाम के दौरान, और आपको एक काम करना होगा, कौन सा जो काम है आपको करना होगा अगर आपको अपना पेपर कराना है जल्दी से जल्दी, तो क्या करना होगा। देखिए एनटीए एंड एनवीएस की भूमिका यह है कि एनटीए आपकी test exam conducting conducting agency है, यानी कि एनटीए आपका एग्जाम लेगी, एनवीएस में आपका सिलेक्शन होगा, इसने इसको टेंडर दिया है, यानी कि ये इसका करता धरता है और इसको इसने पैसे दिए कि तुम इनका एग्जाम कराओ कैंडिडेट्स का, बट वो इसके इशारे पर काम करेगी। इस पर भी केस हो चुका है, ये तो ऑलरेडी विवादों में चल रहा है, तो दोनों फंसे हुए हैं, ठीक है। बट फिर भी हम क्या कर सकते हैं, हम कैसे एग्जाम, आपको एक काम क्या करना होगा जिससे आप इन पर दबाव डाल सकें कि हमारा एग्जाम कराइए, एग्जाम की डेट बताइए, क्या चीज़ें करनी है। तो आप एनटीए की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएंगे, नीचे कॉन्टैक्ट्स में जाएंगे, वहाँ आपको दो से तीन नंबर मिल जाएंगे, सभी नंबर पर आपको ट्राई करना है। और जब तक वो कॉल नहीं उठता, कॉल उठेगा, मैंने एक दिन आपको कॉल आके बताया था, उनसे बात भी की थी, कॉल उठेगा हंड्रेड परसेंट। आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, हो सकता है दिन में अगर आपको पचास बार कॉल करना पड़े उसके बाद कॉल उठे, पर कॉल आपका उठेगा। तो एनटीए और एनवीएस दोनों की है ना, NVS recruitment cell official website पर आपके सबके नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। नीचे जाओगे कॉन्टैक्ट में, सब सारे जितने भी नंबर है सब ट्राई मार दो और एक ही चीज़ बोलो कि सर हमारी फीस वापस करिए, सर एग्जाम होगा या नहीं होगा, सर हमने इतने फीस भरे, सर हमने ऐसे करके भरे, सर एनवीएस एग्जाम डेट बता दीजिए, सर इसमें भर्ती कैंसिल हुई क्या, सर ये ऐसी ऐसी न्यूज़ आ रही है, सर हमें डाउट लग रहा है। तो इस चीज़ के तरीके से आपको एग्जाम डेट के बारे में पूछना कुल मिला के, ठीक है। कोई भी बदतमीजी से बात नहीं करनी है, केवल आपको प्यार से कि सर हमने फॉर्म फीस भर दी है, हमारे पास इतना समय नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है, तो हमारी एग्जाम की जो डेट है वो आप प्लीज़ बता दीजिए कब तक होगा, या फिर उनसे यही कंफर्म कर लीजिए कि सर एग्जाम होगा या नहीं होगा, सर ऐसी न्यूज़ आ रही है कि हमारे एग्जाम में भर्ती घोटाला हमें देखने को मिला है। तमीज़ से बात करनी है, ठीक है। कोई भी बदतमीजी से गुस्से से बात नहीं करनी, प्यार से बात करोगे वो जवाब देंगे। अगर वो एक बार में जवाब नहीं देते, कंटिन्यूसली डेली बेसिस पर कॉल कीजिए। आप लोग एक समय फिक्स कर लीजिए कि मैं इस समय कॉल करूँगी, या पढ़ रहे हैं तो फोन चालू करके रख दिया वहाँ पर बस, और उसमें दिख जाता है कि ऑन ऑन हो गया, तो जैसे ऑन हो गया तो आप बात करने लगी उससे, तो ये आपको काम करना है, दिन रात सुबह शाम इनको दिन में तीन बार कॉल कर दिए, चार बार, इनसे केवल एक ही चीज़ पूछिए। अब इन पर जितने ज़्यादा नंबर ऑफ संख्या में कॉल जाएंगे तो उतने ज़्यादा इनको लगेगा कि अब बच्चों में आक्रोश आ चुका है, मतलब बच्चे व्याकुल हो रहे हैं, इनको कुछ ना कुछ तो हमें सॉल्यूशन देना पड़ेगा। तो ये फिर कुछ ना कुछ सॉल्यूशन देंगे, एग्जाम डेट देंगे या एक मंथ बता देंगे या कुछ बता देंगे। आप इनसे पूछे कि सर एग्जाम डेट नहीं बता रहे, सर मंथ बता दीजिए, सर ये बता दीजिए कितने टाइम होगा, मंथ भी नहीं बता पा रहे हैं, दो महीने चार महीने छः महीने, सर होगा भी या नहीं होगा, इस तरीके से चीज़ें बता दिए। तो ये आपको एक काम करना होगा, आपको कॉल करना होगा, ठीक है। एनटीए और एनवीएस में दोनों के जो कॉन्टैक्ट्स डिटेल है वो आपको एनवीएस की ऑफिशियल वेबसाइट पर या एनटीए की ऑफिशियल वेबसाइट पर मिल जाएंगे, ठीक है। और ये वाले वीडियो नहीं देखा है तो कल जाके देख लेना। बाकी टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, यहाँ पर मैं जो भी अपडेट्स आती है वो यहाँ पर डालते रहता हूँ चीज़ें, है ना। जल्दी से ये मेरे चैनल सब्सक्राइब कर लेना, जीके जीएस की तैयारी के लिए इसको कर लेना। मैं भी घर आया हुआ था और कल से या कल रात से या परसों सुबह से मैं आपकी जो क्लासेस है वो कंटिन्यू कर दूंगा, जो भी थी। मैं भी घर आया था कुछ काम से, ठीक है। तो इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। बाकी आपका कोई भी डाउट है तो इस वीडियो के नीचे कमेंट कर देना, मैं अगली वीडियो में उसको क्लियर कर दूंगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।